जैसा कि आप सब जानते हैं कि भारतिय जनता पार्टी की इन्फोर्स्मेंट डिरेक्टोरिट, भारतिय जनता पार्टी का तिहाड प्रशासन, अरविंद के जरीवाल जी ने जो राउज आवन्यू कोर्ट में अपनी अप्लिकेशन डाली थी, कि वो अपने डॉक्टर से, अपने डाइबिटीज के स्पेशलिस्ट से विडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से कॉन्सल्टेशन करना चाते हैं, और उन्होंने जो अप्लिकेशन डाली थी, कि वो इन्सुलिन फिर से शुरू करना चाते हैं, इस अप्लिकेशन का विरोध भारतिय जन्ता पाटी की इन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरिट और भारतिय जन्ता पाटी के तिहाड प्रशासन ने किया, इडी के वकील कोट में प्रस्तुत हुए, कहते हैं कि नहीं, नहीं, अर्विंद केजरिवाल जी को अपने डॉक्टर से नहीं मिलने देना चाहिए, तिहाड का वकील पेश हुआ, जो LG साहब की तरफ से पेश हुआ, उन्होंने कहा कि नहीं, अर्विंद केजरिवाल जी को अपने डॉक्टर से वी सी नहीं करने देंगे हम इसका विरोध करते हैं उन्होंने कहा कि हम अर्विंद केजरिवाल जी को इंसुलिन का विरोध करते हैं उन्होंने कहा अर्विंद केजरिवाल जी को इंसुलिन की ज़रूरत नहीं है उन्होंने कोट में जो दलील रखी विडियो कॉन्फरेंसिंग से डॉक्टर कॉंसेल्टेशन का विरोध किया इंसुलिन की जरूरत का विरोध किया उन्होंने कोट में क्या कहा उन्होंने कहा कि हमने एम्स के डॉक्टर से बात करिये एम्स के डॉक्टर बताएंगे कि अर्विंद केजरिवाल जी को क्या चाहिए एम्स के डॉक्टर देश के सबसे अच्छे डॉक्टर हैं तो अगर वो कह रहे हैं कि अर्विंद केजरिवाल जी सही डायट चार्ट फॉलो करेंगे तो ना उनको अपने डॉक्टर से बात करने क की जरूरत है ना उने specialist doctor से बात करने की जरूरत है और ना ही उनको insulin की जरूरत हो यह बात भारतिय जनता party की ED और भारतिय जनता party के तिहाड प्रशासन ने रखी आज मैं आप सब को AIMS के doctor की सच्चाई बताना चाती है ED ने तिहाड प्रशासन ने जब AIMS के doctors का पक्ष रखा तब तक उन्होंने अर्विंद केजरिवाल जी की AIMS के किसी doctor से consultation नहीं करवाई थी वो उने AIMS के किसी doctor के पास लेकर नहीं गए थे AIMS के किसी doctor को तिहाड नहीं बुलाया था किसी diabetologist को नहीं दिखाया था और जैसा के कल हमने आपको उनकी छिठी पेश करके सामने रखा दो दिन पहले तक उन्होंने diabetologist की request तक AIMS को नहीं रखी तो सबसे पहली बात वो court में खड़े हुए कहां के हमने AIMS से consult किया है लेकिन उन्होंने अरविंद केजरिवाल जी को AIMS के किसी भी diabetologist को नहीं बिखाया दूसरी बात court में ये कागस दाखिल किया तिहाण प्रशासन में के AIMS के सबसे बड़े डॉक्टरों ने AIMS के diabetes के specialist ने अरविंद केजरिवाल जी की diet chart बताई है कि अगर वो इस diet chart को follow करेंगे तो उनको insulin की ज़रूरत नहीं होगी AIMS के इस कागस के आधार पर उन्होंने अरविंद के जरिवाल जी की insulin का विरोध किया कि diet chart किस ने बनाया क्या ये AIMS के diabetologist ने बनाया क्या ये AIMS के diabetes specialist ने बनाया नहीं आप अगर इस diet chart को को देखने जाईए तो ये किसी diabetologist ने नहीं बनाया ये मात्र AIMS के nutrition department dietetics department से एक standard diet chart ED उठा के लिए आप इस diet chart को देखिये तो इस पे लिखा ये नहीं department of diabetes ये नहीं लिखा department of endocrinology इसमें लिखा है department of dietetics और इस diet chart पे sign करने वाले हमें कहते हैं कि इन्हों ने AIMS के top doctor से consult किया है आप इस diet chart को उठा के देखिये तो इस पे sign करने वाली कि डॉक्टर परमीत कौर डाइबिटोलोजिस्ट नहीं है एंडोक्रिनोलोजिस्ट नहीं है एक dietitian और हम सब को पता है कि dietitians MBBS doctors नहीं होते हैं यहां तक कि परमीत कौर जी का अपना LinkedIn profile यह के दिखाता है कि वह MBBS doctor नहीं है वह MSC और PhD है nutrition और dietitics वह जरूर senior nutritionist होंगी वह जरूर dietitian की field में qualified होंगी लेकिन क्या अर्विंद केजरिवाल जी जो दिल्ली के मुख्यमंत्री है अर्विंद केजरिवाल जी जिनको 30 साल से diabetes है अर्विंद केजरिवाल जी जिनका sugar level 300 की उपर है अर्विंद केजरिवाल जी जिनका ED custody में sugar level 45 पे गिर गया था क्या यह M से consultation कर रही है अर्विंद केजरिवाल जी को अपने बहुत स्पस्ट तरसे बात रखी है कि हमें अर्विंद केजरिवाल जी को अपने specialist diabetes doctor से consult करने का अधिकार होना जाएगे अर्विंद केजलीवाल जी की diabetes कुछ छोटी चीज नहीं है उनको 30 साल से diabetes है 54 unit insulin हो लेते हैं उनका sugar level 300 पार कर रहा है जब ED custody में थे एक दिन उनका sugar level 45 पर गिर गया था ED custody के दोरान मातर 11 दिन में उनका वजन 5 kilo घट गया था ऐसी fluctuations चाहे वजन में चाहे sugar level में किसी भी diabetes के patient के लिए किसी भी severe diabetes के patient के लिए बहुत serious हो सकती है बहुत घातक हो सकती है तो ये बिलकुल मजाख है कि बिना किसी diabetologist को दिखाए बिना किसी diabetes डॉक्टर से सला लिए ऐसे diet charts को court में submit किया जा रहा है और इनका हवाला देखे कहा जा रहा है कि अर्विंद केज लिवाल जी को insulin की ज़रूरत में कि अरुच्टर से ज़रूर को यह जई अर्विंद के अर्विंद कि दो